आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, the question is, when electrodes are immersed in water and electricity is passed, the bubbles formed on the negative terminal is actually gas. ठीक है, और हमसे पूछा जा रहा है जो गैस फॉर्म हो रही है negative terminal पे वो कौन सी है, हाइड्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड, ऑक्सीजन या फिर नाइट्रोजन गैस। ठीक है, तो हमें सबसे पहले water का इलेक्ट्रोलिसिस करवाना है, है ना। सो क्या होता है, हमारे पास दो electrodes होते हैं और एक बीकर होता है जिसमें हम लोग पानी रखते हैं, water स्टोर करते हैं। ठीक है, सो ये सपोज बीकर है, यहाँ पे पानी है और ये हमारे दो electrodes हैं। अब इसे हम इसे एक सेल से कनेक्ट करेंगे। ठीक है, तो क्या होता है जब हम इसे इसके थ्रू electricity पास करवाएँगे तो ये पॉजिटिव साइड है और ये नेगेटिव साइड है, तो इलेक्ट्रॉन्स जो होंगे वो मूव होने लग जाएँगे यहाँ से यहाँ तक। और ये जो, ये वाला जो हमारा इलेक्ट्रोड होगा उसे हम कहेंगे एनोड। जो हमारा इलेक्ट्रोड पॉजिटिव साइड से कनेक्टेड होता है बैटरी के उसे हम एनोड कहते हैं, और जो नेगेटिव साइड से कनेक्टेड होता है उसे हम कैथोड कहते हैं। और जो हमारा water है that is H two O, ये हमारा ब्रेक होगा किसमें, एच टू गैस में और ओ टू गैस में। अब ये रिएक्शन बैलेंस करने के लिए हम लोग यहाँ पे टू एच टू ओ लगा सकते हैं, यहाँ पे टू एच टू और ओ टू। अब ये रिएक्शन बैलेंस्ड है। सो हमारा जो water होता है इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोलिसिस में क्या होता है, ब्रेक हो जाता है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस में, है ना। सो अब क्या होता है, जो हाइड्रोजन गैस है वो हमारी मिलती है negative terminal पे। ठीक है, तो negative terminal पे हमें मिलेगी हाइड्रोजन गैस और पॉजिटिव terminal पे मिलती है ऑक्सीजन गैस। और पॉजिटिव terminal पे हमें मिलती है ऑक्सीजन गैस।
तो ये जो गैस होती है ये कैथोड और एनोड के पास में बबल्स के फॉर्म में प्रेजेंट रहती है, ठीक है, क्योंकि गैस है तो गैस पानी में जो होती है वो बबल्स के फॉर्म में प्रेजेंट रहती है। तो नेगेटिव टर्मिनल हम, हमें क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि नेगेटिव टर्मिनल पे कौन सी गैस होती है, तो नेगेटिव टर्मिनल पे हमारे बबल्स के फॉर्म में रहती है hydrogen gas, that is H two. अब ऑप्शन देख लेते हैं। ऑप्शन वन कह रहा है हाइड्रोजन, हाँ हाइड्रोजन गैस रहती है हमारी बबल्स के फॉर्म में, कहाँ, नेगेटिव टर्मिनल के पास। ऑप्शन टू कह रहा है कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड तो नहीं होती क्योंकि यहाँ पे water का हाइड्रोलिसिस हो रहा है, water हाइड्रोजन और ऑक्सीजन गैस में ब्रेक होता है। ऑप्शन थ्री कह रहा है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन गैस होती है बट वो पॉजिटिव टर्मिनल पे होती है, सो ये भी नहीं होगा। एंड ऑप्शन डी कह रहा है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन तो इसमें यूज ही नहीं होती तो नाइट्रोजन हमारा आंसर नहीं होगा। So our right answer will be option one, that is hydrogen.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।